सब्सक्राइब कीजिए gurukul hub चैनल को और बेल आइकन को दबाइए देखने के लिए लेटेस्ट एजुकेशनल वीडियो सबसे पहले।
Hello guys, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि SSC CGL और SSC CPO के एग्जाम की तैयारी एक साथ कैसे की जाए। देखिए, जैसा कि आपको पता चल गया होगा कि SSC ने अपना न्यू कैलेंडर 2017-18 का न्यू कैलेंडर रिलीज कर दिया है और इस कैलेंडर के अकॉर्डिंग 22 अप्रैल से SSC CPO के फॉर्म ऑनलाइन स्टार्ट हो जाएंगे फिल होना और 16 मई से SSC CGL के फॉर्म ऑनलाइन स्टार्ट हो जाएंगे। ठीक है, जो SSC CPO का एग्जाम है वो आपका 30 जून से 7 जुलाई तक होगा और सीजीएल का एग्जाम है वो 1 अगस्त से और करीब 7-8 अगस्त तक करीब, और एक दो दिन ज्यादा भी हो सकता है, तो करीब करीब इतना में कंप्लीट हो जाएगा। तो करीब करीब अगर इन दोनों एग्जाम की बात की जाए तो केवल एक महीने का डिफरेंस है, एग्जाम के नोटिफिकेशन में भी लगभग लगभग और एग्जाम में भी। तो अगर हम Cpo के एग्जाम की ही बात करें, आज से बात करते हैं, आज जैसे कि 15 अप्रैल और 15 अप्रैल से 30 जून यानी करीब करीब 2.5 महीना है। और ऐसे ही अगर SSC CGL की बात करें तो करीब करीब हमारे पास 3.5 महीने हैं। तो अगर हम इन दोनों एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि कुछ स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो SSC CGL की भी तैयारी करते हैं और SSC CPO की तैयारी करते हैं, ठीक है, जो जिन बच्चों का फिजिकल अच्छा होता है, मेडिकल अच्छा होता है, तो वो बच्चे और इंटरेस्टेड है पैरामिलिट्री फोर्स में जाने के लिए, तो वो SSC CPO SI की तैयारी निश्चित रूप से करते हैं और साथ ही साथ SSC CGL की तैयारी भी करते हैं। और मैं आपको एक बात बताऊं, SSC CGL और SSC CPO का जो Tier 1 एग्जाम होता है वो भी सेम टू सेम है, एग्जाम पैटर्न दोनों का सेम है, ठीक है, और एग्जाम का लेवल भी लगभग लगभग सेम है। ठीक, तो अगर ऐसे में जब एग्जाम पैटर्न सेम है और लेवल भी सेम है तो हमें SSC CGL और Cpo की तैयारी एक साथ करनी भी चाहिए। ठीक, तो ये एक उन स्टूडेंट्स के लिए वैसे भी डबल चांस बन जाता है जो पैरामिलिट्री की तैयारी भी कर रहे हैं और SSC CGL के थ्रू अच्छे डिपार्टमेंट्स के अंदर, अच्छे रेप्यूटेड डिपार्टमेंट के अंदर गवर्नमेंट जॉब लेना चाहते हैं। तो अगर एग्जाम पैटर्न की बात करें तो दोनों ही एग्जाम में 100 क्वेश्चन होंगे 200 मार्क्स के। ठीक, जिनका जो पहले टाइम हुआ करता था 75 मिनट्स, तो उसके लिए ये सुनने में आ रहा है कि वो 60 मिनट्स किया जा सकता है। जैसे ही नोटिफिकेशन आएगा ये भी क्लियर हो जाएगा कि वो 60 मिनट्स रहेगा या 75 पहले जैसा रहेगा। तो चलो टाइम की बात तो बाद में करते हैं, फिलहाल जो बात है वो ये है कि 100 क्वेश्चन होंगे, 200 मार्क्स और हर क्वेश्चन 1/4 की नेगेटिव मार्किंग के साथ होगा, जिसमें मैथमेटिक्स होगा, रीजनिंग होगी, जनरल अवेयरनेस होगी और इंग्लिश होगी। चारों क्वेश्चन SSC CGL में भी और SSC CPO में सेम टू सेम रहते हैं, सेम मार्क्स होते हैं, सेम ही क्वेश्चन होते हैं और सेम ही नेगेटिव मार्किंग होती है। लेकिन अगर कट ऑफ की बात करें तो थोड़ा सा डिफरेंस होता है। जहां SSC CGL की नॉर्मल जो कट ऑफ जाती थी, लास्ट ईयर को छोड़ दे 2016 को, तो 100 और 105 के आसपास रहती थी, और उसके विपरीत अगर बात करें SSC CPO की तो 85 और 90 की अप्रोक्स रहती है। तो करीब करीब 15 से 20 नंबर का यहाँ पर डिफरेंस आता है। वो इसी वजह से आता है क्योंकि पॉपुलैरिटी, एक एग्जाम की पॉपुलैरिटी अपने आप में मायने रखती है, क्योंकि जो अच्छे स्टूडेंट, जो टॉप क्लास स्टूडेंट होते हैं वो पैरामिलिट्री फोर्स को ज्वाइन नहीं करते या उसको प्रेफर नहीं करते, SSC CGL को ज्यादा प्रेफर करते हैं, इसी वजह से कट ऑफ मार्क्स इंक्रीज हो जाता है। तो आपको इन दोनों ही एग्जाम की तैयारी एक साथ एक ही लेवल पर करनी भी चाहिए। ये नहीं मान के चलना चाहिए कि SSC CGL की हाई कट ऑफ जाती है तो उसके लिए हाई लेवल की तैयारी करें और SSC CPO के लिए हल्के लेवल, क्योंकि पेपर का पैटर्न सेम है। केवल कट ऑफ अगर कम जा रही है तो उसके पीछे सीधा सा रीजन यही रहता है कि थोड़ी सी पॉपुलैरिटी वाली बात। सीजीएल ज्यादा पॉपुलर एग्जाम है तो ज्यादा कैंडिडेट उसकी तरफ प्रेफर करते हैं और SSC CPO की तरफ कम, केवल वही स्टूडेंट्स की तरफ जाते हैं जो पैरामिलिट्री फोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं। ठीक है गाइस, तो अब जब पैटर्न भी सेम है, तैयारी भी सेम टू सेम है, तो हमें वही स्ट्रेटेजी, एक स्ट्रेटेजी बनाकर तैयारी करनी चाहिए। वही 6-7 घंटे का आपको टाइम टेबल बनाना पड़ेगा। टाइम टेबल को कुछ इस तरीके से बनाइए। देखिए, आपके पास 4 सब्जेक्ट है, आपको 4 सब्जेक्ट पढ़ने हैं, मैथ, रीजनिंग, जीके, इंग्लिश। अब मैं मान लीजिए आज से ही बात करता हूं, 2.5 महीने का टाइम है, ठीक है, SSC CPO को लेके ही बात करता हूं, ठीक। अगर SSC CGL वाले इस वीडियो को देख रहे हैं तो उनको 1 महीना और एक्स्ट्रा मिलेगा, और SSC CPO है तो 2.5 महीने। तो SSC CPO वाला SSC CGL का एग्जाम 100% देता है, ठीक है, ये तो बात है ही। तो वो आपको 1 महीना ये मान लेते हैं वो रिवीजन के काम आएगा। तो हम 2.5 महीने का टारगेट बनाते हैं और 2.5 महीने के इस टाइम में हम एक स्ट्रेटेजी बनाते हैं और एक टाइम टेबल सेट करते हैं। टाइम टेबल कुछ इस तरीके से बनाइए कि 2 घंटे अपना मैथमेटिक्स को देना है, 2 घंटे मैथमेटिक्स को और 1 घंटा रीजनिंग के लिए काफी होता है। ठीक, 1.5 घंटा या 2 घंटा ही आपको जीके के लिए देना है और वही 1.5 घंटा या 2 घंटा आपको इंग्लिश के लिए देना है। तो कुल मिला के 3 तो 5 और 1 6 घंटे, 6 या 7 घंटे। तो 6-7 घंटे की स्टडी आप अगर लगातार करेंगे और 2-2.5 महीने लगातार करेंगे तो निश्चित रूप से सफलता मिलेगी। अब इसको आपको कैसे करना है, देखिए इस तैयारी को कैसे करना है, इस 2 घंटे का जो मैथ कहा या 2 घंटे की जीके, इसमें करना क्या है आपको। देखिए, पहला जो 1 घंटा है उस पहले घंटे में आपको कोई भी एक टॉपिक उठा के पढ़ना है। मान लीजिए मैथ की ही बात करते हैं, मैथमेटिक्स की बात करते हैं। मैथमेटिक्स में आपको पढ़ना है टाइम एंड वर्क, तो टाइम एंड वर्क को आपको 1-1.25 घंटा पढ़ना है, ठीक, डेली, जब तक वो टॉपिक कंप्लीट नहीं होगा, 4 दिन, 3 दिन, 2 दिन, जैसे भी आप कर लेते हैं, ठीक है। फिर नेक्स्ट टॉपिक करना है, तो उस 1 घंटे में, 1.25 घंटे में तो आपको ये चीज चला करनी है, और बाकी का जो 1 घंटा बचता है आपके पास उसमें आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी है। जो एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन है, प्रीवियस क्वेश्चन है, उनको पढ़ना है कि कौन कौन से क्वेश्चन किस तरीके से आ रहे हैं, ठीक है। आपको आसान क्वेश्चन पे भी ध्यान देना है और एडवांस लेवल के क्वेश्चन पर भी ध्यान देना है। देखिए, जैसे कि पेपर पैटर्न आ रहा है लास्ट ईयर से, पेपर पैटर्न तो इजी का ही आ रहा है, लेकिन होता क्या है ज्यादातर कि जब इजी क्वेश्चन होता है तो हम ज्यादा हड़बड़ाहट में, जल्दबाजी में उन क्वेश्चन को गलत कर देते हैं। तो अगर आप प्रैक्टिस करोगे क्वेश्चन की, ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करोगे तो वो जो प्रॉब्लम होगी गलत क्वेश्चन गलत करने वाली, वो पूरी तरह से रिमूव हो जाएगी, ठीक है। तो आपको 1 घंटे पढ़ना है किसी टॉपिक को, और बाकी के जो 1 घंटा है उसके अंदर कोई भी आपको जो प्रीवियस क्वेश्चन है किसी भी आप बुक को फॉलो कर लीजिए, या प्रैक्टिस सेट कर सकते हैं मैथ का, तो कोई भी प्रैक्टिस सेट कर लीजिए, ठीक। ये तो रही मैथमेटिक्स से रिलेटेड बात। वैसे ही आपको रीजनिंग में करना, रीजनिंग में तो मैं ये मानता हूं कि ज्यादा आपको टॉपिक वाइज पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ती, केवल आप प्रैक्टिस करते चले जाइए ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस की, वो भी आपके लिए सही रहेगा, ठीक है। बात करते हैं जीएस की। अब जीएस में क्या करना है, देखिए मान लीजिए आप हिस्ट्री पढ़ रहे हैं तो आप हिस्ट्री पढ़ते रहिए, 10 दिन का टारगेट बनाइए, 11 दिन का, 12 दिन का या 15 दिन का टारगेट बनाइए कि 5-5 दिन प्राचीन भारत, मध्यकालीन भारत या आधुनिक भारत, ठीक। उसको 5-5 दिन के हिसाब से, 4-4 दिन के हिसाब से पढ़िए और खत्म करते चलिए। किसी भी बुक को फॉलो कर दीजिए, जैसे मैंने आपको घटना चक्र सजेस्ट की थी, बेस्ट बुक है, या मैंने आपको सजेस्ट करी थी किरण बुक, वो भी आप देख सकते हैं। मेरी जो वीडियो है मैंने जिसमें बुक सजेस्ट की है SSC के लिए, वो आप देख सकते हैं, ठीक। तो उसमें मैंने आपको सारी बुक्स बताई हुई। तो आपको करना क्या है, पहले एक घंटे में वही आपको करना है कि ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन को पढ़ते जाना है। फिर दूसरा का क्या करना है, दूसरे घंटे में जो दूसरा एक घंटा होगा उसमें आपको ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन रटना है। रटना मीन्स मतलब आप जब मैंने आपको बताई थी एक स्पार्क की बुक आती है, उसमें प्रीवियस क्वेश्चन होते हैं, पॉइंट वाइज होते हैं, सीधा क्वेश्चन सीधा आंसर, सीधा क्वेश्चन सीधा आंसर, मतलब एक ही पेज पे 25, 30, 40 क्वेश्चन हो जाते हैं। तो बहुत जल्दी जल्दी आप उसको लर्न कर लेंगे, बहुत जल्दी जल्दी उसका रिवीजन कर लेंगे। तो वो एक घंटे में आपको वो करना है। आप डेली 4 पेज पढ़े, 5 पेज पढ़ सकते हैं, 5 पढ़िए, 6 पढ़ सकते हैं, 6, 10 कर सकते हैं, 10, तो वो करिए, ठीक है। एक आपका हिस्ट्री चलता रहेगा, उसके बाद ज्योग्राफी, इस तरह से आप चलोगे। और दूसरा आपका ये क्वेश्चन मिसलेनियस क्वेश्चन, समझ रहे हैं ना, मिसलेनियस क्वेश्चन आप उसको पढ़ते जा रहे हैं। वैसे ही आपको इंग्लिश में करना है। इंग्लिश में मान लीजिए आप पढ़ रहे हैं, नाउन पढ़ रहे हैं, प्रोनाउन पढ़ रहे हैं, उसको पढ़ते रहिए, ठीक है। दूसरी साइड से एमबी की बुक में मैंने आपको पेपर बताए थे, वो पेपर सेट करते हुए जाना है। या वोकैब पोर्शन है, एक तरफ से ग्रामर पढ़ते जाइए, नाउन प्रोनाउन प्रीपोजिशन कंजक्शन, तो दूसरी साइड से वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन तैयार कीजिए या एंटोनिम सिनोनिम्स याद कीजिए, ठीक। तो इस तरीके से हमें कुछ स्ट्रैटेजी बना के चलनी पड़ेगी, तभी कुछ हो पाएगा, वरना देखिए इतना हाई कंपटीशन होता है, कुछ नहीं होता है। सीटों की बात करें, जैसे कि अभी न्यूज आई थी 11 मार्च से पहले अमर उजाला की न्यूज थी कि उसमें 20,000 से ज्यादा वैकेंसी है SSC CGL के अंदर, ठीक है। हो सकता है इतनी हो, ऐसा भी हो सकता है ना हो, लेकिन वैकेंसी इस बार निश्चित तौर से पहले से तो ज्यादा होंगी, ठीक है। लेकिन कितनी होंगी अभी नोटिफिकेशन के बाद ही क्लियर हो पाएगा। हालांकि SSC में कभी भी ये पहले से नहीं पता चल पाता है कि वैकेंसी कितनी है, वो बाद में ही पता चल पाता है, ठीक है। तो करीब करीब 20 के आसपास हो सकती है और 2-2.5 हजार के आसपास SSC CPO के अंदर भी वैकेंसी आती है, ठीक है। तो वैकेंसी तो कितनी भी हो, लेकिन कंपटीशन डे बाय डे बढ़ ही रहा है। चाहे वैकेंसी कम रहेगी तो भी कंपटीशन ऐसा बन रहा है, और वैकेंसी ज्यादा होती है तो भी कंपटीशन तो इतना बन ही रहा है। तो आपको वैकेंसीज पर तो कम ध्यान देना है, बाकी अपनी स्ट्रेटेजी को बरकरार रखते हुए एक अच्छी तैयारी करनी है, तभी आप सक्सेस पा सकते हो। तो गाइस आज बस मुझे इतना ही बताना था कि आप कैसे SSC CPO और SSC CGL की तैयारी को एक तरीके से एक दृढ़ संकल्प लेके अगर तैयारी करेंगे 2-2.5 महीने, तो आप निश्चित रूप से सफल हो सकते हैं, ठीक है गाइस। तो लास्ट में बस मेरी तरफ से आपके लिए बेस्ट ऑफ लक। आप अपनी तैयारी को बरकरार रखें और मेरी वीडियो को फॉलो करते रहें। डेली मैं ऐसी ही अच्छी वीडियो लेकर आता रहता हूं, आपके लिए मोटिवेट करने के लिए वीडियो लेकर आता हूं। मैथमेटिक्स से रिलेटेड वीडियो लगातार चल रही है, जिसमें मैंने आपको अब टाइम एंड वर्क का टॉपिक चल रहा है, उससे पहले मेंसुरेशन कंप्लीट किया है, सिंप्लीफिकेशन का एक रिवीजन टॉपिक चलाया था वो कंप्लीट हो चुका है, और जीके से रिलेटेड भी डे बाय डे मैं आपके लिए वीडियो लेकर आता रहता हूँ, ठीक है गाइस। तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।